नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आज आपसे मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा हेल्थ ड्रिंग जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही जादा जरूरी है अगर आपके शरीर में बहुत जादा दर्ध रहता है मास पेशियों में सूजन है हमेशा आपको कमजोरी और ठकान फी जादा जरूरी है तो बिल्कुल दूर हो जाएंगी आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा या हम में से भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपके आसपस दिखते होंगे आप खुद भी हो सकते हैं कि पूरा दिन सोने के बाद भी हमारे शरी में ठकान सी रहती है सुस् आपके अंदर इतना विजिबल रिजल्ट आएगा कि आप खुद देकर हैरान हो जाएंगी आप पहले से बहुत जदा आक्टिव फील करेंगे आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी और मोटापा भी आपका काफी जादा कम हो जाएगा आपके हाथ पेरों में सू लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा क्योंकि आज का आपका वीडियो का शेयर करना ना बहुत सारी लोगों की जिंदिकी को खुशनमा बना सकता है तो ऐसे हमें दूसरों की हिल्प करनी चाहिए तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ इसको बनाने के लिए आपको लेना है एक ग्लास दूद दूद में आपको डालना है सबसे पहला इंग्रीडियन्ट है हमारा सौफ जी हाँ जो हरी वाली सौफ आती है खाने वाली वही आपने इस मस्या है तो उसको दूर करती है तो जितना भी आपके शरीर में गंदी की जमायना उसको बहार निकालती है आपके शरीर में कॉलिस्ट्रॉल को बहतर करती है सौफ आपकी यादाश को बढ़ाती है आपकी आखों के लिए बहुत अच्छी है आपके गले के आवाज यानि ज सौफ बहुत ही जादा लाब डायक है तो आपने इस्तमाल करना है इसमें एक चमत सौफ का अब बढ़ते हैं अपने दूसरे इंग्रीडियन की तरफ जिसका नाम है वो है अद्रक जी हाँ दोस्तों अद्रक आपने यहां पर लेनी है एक इंच अद्रक उसको आप कूट लीज और पतला पतला इसको आप चक्कू से भी काट सकते हैं बिल्कुल आप इसको बहुत बारीक कर लीजिए अब अद्रक के क्या चमतकारी फायदे हैं अद्रक सबसे पहले काम आती है पुराने से पुराने गठिया जोनों का दर्थ मास पेशियों की सूजन को ठीक करने के पेट में जलंड की पेट फूलने की तो यह सारी प्रॉब्लम्स को दूर करती है और आपके वेट लॉज के लिए बहुत हैल्फिल है आपका वजन बहुत अच्छे से कंट्रोल करती है आपके शरीन में जो भी एक्स्ट्रा वसा है चर्वी है उसको बहुत उच्छी तरीके करके उसका पाउडर बनाके कांच की शीशी में स्टोर करके रख लीजे अगर आप जिंदी की भर विमारियों से दूर रहना चाहते हैं क्योंकि दाल चीनी आपके मोटापपे को कम करने के साथ साथ आपके पूरे शरीर के लिए बहुत उपयोगी है अगर आपके बाल बहुत जादा बढ़ने लगता है तो मारी स्कीन काली बढ़ने लगती है तो उसको कम करती है बस आपने इसकी कॉंटिटी लेनी है एक चुथाई चममच आप इस दूद्ने मिक्स कर दीजे इसको अच्छे से उबलने दीजे उबलने के बाद आप इसको चन्नी की मदद से चान कर क्लास में निकाल लेजे और सिप सिप करके पिए अगर आपको थोड़ा सा चीनी इसमें आट करनी है तो धागे वाली मिश्री आट कर सकते हैं अगर हनी आट करना है तो हनी के लिए आप दूद को थोड़ा ठंडा होने दें जब लुक वार्म हो जाए दूद तब आप हनी करें क्योंकि हनी आइओ वेड में भी भी बताया गया है कि गरम चीज में हनी अगर आप करते हैं तो वो के शेरी में जहर का काम करती है तो हनी कभी भी गरम चीज में आट बिल्कुल करें और रोजाना इस दूद का सिवन करें सुभा श.. अजब भी आपको प्र डाल्चिन तब आप इस दूद का सेवन करें वैसे कहते हैं रात को दूद का सेवन या तो बिल्कुल सोने के टाइम करना चाहिए या बिल्कुल सुभा करना चाहिए तो जरूर इसका सेवन करें और फिर देखें इसके चमातकारी फायदे और अपने बच्चों को भी आप दे सकते हैं ब कि बोड़ी फिजीकली ग्रोथ की टेंचन रहती है ना वो हो नहीं एटलीस बंद हो जाएगी क्योंकि उनका फिजीक भी अच्छे से ग्रोथ करेगा तो आप अपने घर में अपने बड़ों को पिलाएं खुद इस चीज को लें वीडियो को प्लीज अपने फामिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलें शोशल मीडिया एकाउंट पर शेयर करें ऐसी कुछ बहतरी इन देखने के लिए मेरे साथ बने रहें मिलती हूं नेक्स वीडियो में बाई टेक केर एंट स्टेए हल्दी लव यू अल